ये बारह घंटे हैं, इन बारह घंटों को हमने ऐसे डिवाइड किया है, चार घंटे पढ़ाई, चार घंटे पैसा या बिजनेस या प्लान बी के बारे में, और तीसरा देखो आप समझ के चलिए कि अभी आप UPSC के लिए तैयारी कर रहे हो और सत्ताईस और अट्ठाईस में बहुत समय है। हमने कई अपनी वीडियो में बताया कि UPSC की तैयारी के लिए दो से तीन साल का समय बहुत रहता है। अगर आपने आठ घंटे या दस घंटे की मेहनत डेली करके अगर अच्छे से फोकस्ड वे में तैयारी कर देना UPSC की, एक साल भी आपके लिए इनफ रहता है। लेकिन आप चाहते हो कि नहीं मैं अभी से थोड़ा थोड़ा देखना चाहता हूँ, तो दो पॉइंट हैं। पहला कि आपको UPSC की तैयारी करनी चाहिए तो किस तरीके से करनी चाहिए, दूसरा अगर नहीं करनी चाहिए तो क्या करना चाहिए उसके जगह पर और कब से स्टार्ट करनी चाहिए। हर एक चीज़ को हम इस वीडियो में डिटेल में देखेंगे। आपको क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है, कौन कौन सी मिस्टेक्स आपको नहीं करनी है जो बाकी एस्पिरेंट करते हैं, किन किन भंवर में आपको नहीं फंसना है, प्रैक्टिकल अप्रोच आपके क्या रहनी चाहिए, UPSC के साथ में आपको बाकी लाइफ कैसे बैलेंस करके रखनी है। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। जय हिंद future officers, my name is Vijayant Singh, welcome to KGM Mission. तो पहला पॉइंट ये है कि अभी आप UPSC की तैयारी कर रहे हो तो अभी आप बिल्कुल उसके लिए नवजात शिशु हो। अभी हम मान के चल रहे हैं आप नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ या ट्वेल्थ में होंगे। पहला मेन गोल आपको ये रखना है कि UPSC करने से पहले आप अपने प्रेजेंट को सुधारो, आपको अपने क्लास में टॉप करने की कोशिश करो, ज्ञान अर्जित करने की कोशिश करो, एक अच्छे कॉलेज में जाने के लिए उसके लिए तैयारी करो। ये सारी चीज़ आपको करनी है। यानी कुल मिला के आपको पहले तो अपने बेसिक्स क्लियर करने, क्लास को कवर करना है, है ना, क्लास के कंटेंट को अच्छे से पढ़ना है। अगर आप क्लास में अच्छे हो तो एक अच्छे कॉलेज के बारे में आपको सोच के चलना है कि मेरा ये कॉलेज का टारगेट है, मुझे ये कॉलेज अचीव करना है तो मुझे इसके लिए कितना एफर्ट करना पड़ेगा। ये कॉलेज या स्कूल की जो भी तैयारी कर रहे हो उसको बहुत अच्छे से करो, अपने स्कूल लाइफ को स्पॉइल मत करो, उसको बर्बाद मत करो UPSC के चक्कर में। UPSC के लिए हमने आपको बता दिया कि आपके दो साल इनफ हैं, मोर देन इनफ है UPSC के लिए। अगर आप आठ घंटे की तैयारी कर रहे हो, छः सात घंटे की तैयारी कर रहे हो, दो साल तक आपने बहुत अच्छे तरीके से सात सौ आठ सौ दिन दे दिए उसके लिए UPSC के लिए, तो आपके लिए वो इनफ रहेंगे। अभी से प्रेजेंट पर फोकस करो, पहला पॉइंट तो यही है। दूसरा पॉइंट कि अगर अगर आप आपने ठाने लिया है कि मुझे UPSC की तैयारी करनी है, तो हम आपको बोलेंगे अभी आप NCERT पर फोकस करो। आप कम से कम एक साल तक, है ना, एक साल तक का समय आप NCERT पर दे सकते हो, क्योंकि देखो सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की आपको सारी NCERT पढ़नी होती हैं। अगर आपके थोड़े थोड़े बेसिक्स ठीक ठाक हैं, आप क्लास में पढ़ने में अच्छे रहे हो, तो आप थोड़े हायर लेवल के NCERT को देखो। अदरवाइज हमें यही रिकमेंड करेंगे सिक्स से लेकर पहले एट तक के कवर करो, जब सिक्स से लेकर एट तक के हो जाएं फिर नाइन टेंथ के, फिर इलेवन ट्वेल्थ के। इस तरीके से आप NCERT जो कवर करोगे। आप बोलोगे कौन सी NCERT, बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं पता रहता, तो हम बताएं आपके हिस्ट्री की, आपकी ज्योग्राफी की, आपके इकोनॉमी की, आपके पॉलिटी की, ये चार सब्जेक्ट की तो आप बहुत अच्छे से कवर कर लो। अगर आप कर सकते हो तो साथ में साइंस की भी लेके चलना, क्योंकि वो आपके अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आपके बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। और आपका बायोलॉजी वाला जो सेक्शन रहता है इसमें थोड़ा सा, इसमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी में बायोलॉजी वाला सेक्शन रहता है, उसमें आपका हेल्प हेल्पफुल रहेगा। साइंस एंड टेक में थोड़ा सा फिजिक्स, थोड़ा सा केमिस्ट्री आपका थोड़ा थोड़ा उसमें हेल्पफुल रहता है, तो आप साइंस को भी लेके चल सकते हो। तो कुल मिला के आपको NCERT पर फोकस करना है, सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक पढ़नी है और सिक्स मंथ का समय तो आपको मिनिमम देना ही देना है। अगर आप एक साल का दे रहे हो तो बहुत बढ़िया, यानी ट्वेंटी फोर के जो स्टार्टिंग के सिक्स मंथ हैं आपको NCERT पर देने चाहिए। डेली चार घंटे की तैयारी करते हुए चलो और आपके छः महीने में, आठ महीने में या दस महीने में NCERT पर फोकस करो सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक। NCERT को किस तरीके से पढ़ना है, किस तरीके से नहीं पढ़ना है, कौन कौन सी इंपॉर्टेंट NCERT होती हैं और कितना आपको समय लगाना चाहिए, हर एक चीज़ को हमने डिकोड किया है। एक वीडियो है और जिसमें हमने सिक्स मंथ का पूरा प्लान बताया है, तो उसका लिंक डाल देंगे डिस्क्रिप्शन में। लेकिन आपको बताना चाहते हैं, देखो ये तो आपके सेल्फ स्टडी की सारी बातें हैं कि आप कब कहाँ पर क्या चीज़ कर, क्या सारी चीज़ करोगे, अपने स्किल्स को कैसे डेवलप करोगे, सारी चीज़ें हैं। लेकिन आप अगर किसी कोचिंग के साथ जुड़ना चाहते हो, उसके साथ जुड़कर एक अच्छी सारी तैयारी करना चाहते हो, तो हम आपको PW को रिकमेंड करेंगे, क्योंकि एक इनका प्रारंभ बैच है जो इनका टू थाउजेंड सिक्स के लिए है, जिसमें सिर्फ आपको सिर्फ UPSC की तैयारी नहीं कराई जा रही है, उसमें आपको जो मार्केट के लिए जो अदर स्किल्स होते हैं, जो सॉफ्ट स्किल्स होते हैं, हार्ड स्किल्स होते हैं, वो सारी चीज़ भी आपको स्टार्टिंग के टू ईयर तक वो कवर कराई जाएंगी। पूरे तीन साल का प्रोग्राम है जिसमें आपका जीएस हुआ, सी सेट हुआ, NCERT हुआ, ऑप्शनल हुआ, करंट अफेयर, टेस्ट सीरीज वगैरह लेकर हर एक चीज़ आपको प्रोवाइड की जाएगी। ये कोर्स आपके लिए एकदम वन पॉइंट सोल्यूशन होगा, आपको इधर उधर कहीं भटकने जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें हर एक चीज़ वो इंक्लूड है जो आपको UPSC के लिए तो चाहिए ही चाहिए, बाकी की आपके स्किल्स डेवलप करने के लिए आपको चाहिए। जिसका प्राइस पॉइंट आप देख सकते हो, अभी ऑफर चल रहा है तो करीब तीस हज़ार के आसपास है, लेकिन ये बाद में आपका बत्तीस तैंतीस हज़ार के आसपास हो जाता है, तो आप इसको चेकआउट कर लेना। हमारे चैनल का कोड KGM इस्तेमाल कर सकते हो, जिसमें आपको काफी भारी छूट मिल जाएगी। ये कोर्स इनका टू थाउजेंड सिक्स वाले स्टूडेंट्स को फोकस्ड करके बनाया गया है, लेकिन ये ट्वेंटी सेवन तक आपका वैलिड है। तो बाकी सारे जितने भी कोर्सेस हैं उन पर भी काफी अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है ट्वेंटी एट्थ जनवरी तक। जो इनका डिस्काउंट है छब्बीस जनवरी के मौके पर इनके सारे कोर्सेज पर डिस्काउंट था, तो इसी चक्कर में इसका भी प्राइस पॉइंट कम है, तो आप इसको चेकआउट कर लेना, लिंक डाल देंगे डिस्क्रिप्शन में। अब बात करते हैं, जब आप UPSC की प्रिपरेशन करते हो तो आपकी जो पूरी प्रिपरेशन होती है उसके कुछ लेवल्स होते हैं, है ना। वो लेवल कौन कौन से होते हैं? पहला लेवल तो होता है कि आप अपने जीरो लेवल को तैयार करोगे, जिसमें आपका जो UPSC का सिलेबस होता है उसके पीवाईक्यूज होते हैं, उनको एनालिसिस करते हो, उसको याद करते हो, उसको समझते हो। दूसरा जो लेवल रहता है, आप NCERTs वगैरह को पढ़ना स्टार्ट करते हो, NCERT बुक्स वगैरह जो रहती हैं आपकी। तीसरा जो लेवल रहता है, आप फिर NCERT से थोड़ा सा आगे बढ़ते हो, स्टैंडर्ड बुक्स की तरफ जाते हो। फिर आपका नेक्स्ट लेवल रहता है कि आप किसी कोचिंग के Notes की तरफ जाते हो, करंट अफेयर की तरफ जाते हो, ऑप्शन की तरफ जाते हो, टेस्ट सीरीज की तरफ जाते हो, और जो आपका आंसर राइटिंग हुआ, ऐसे राइटिंग हुआ, प्रीलिम्स का फेज हुआ, और भी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। ये एक लेवल बाय लेवल आपको तैयारी करनी होती है। लेकिन अभी जो आपको फोकस में लेके आना है, वो फोकस में लेके आना है सिर्फ आपको अपनी NCERTs, आगे आने वाले एक साल तक आपको आंख बंद करके NCERTs पर फोकस करना है। कितना? सिर्फ चार घंटे, चार से पांच घंटे, इससे ज़्यादा नहीं। फर्स्ट रीडिंग में Notes आपको नहीं बनाने हैं, वो हमने जो वीडियो आपको रिकमेंड करी है ना उसमें बता रखा है। फर्स्ट रीडिंग में आपको Notes नहीं बनाने, सेकंड रीडिंग में आपको Notes नहीं बनाने, थर्ड रीडिंग में आपको Notes बनाने हैं, और कितना समय देना है आप मैनेजमेंट कर लेना उस वीडियो में मल्टीप्लाई बाई टू करके, क्योंकि वो वीडियो सिक्स मंथ के लिए उसको ट्वेल्व मंथ के हिसाब से अपने हिसाब से कन्वर्ट कर लेना। आगे आपको दो पॉइंट बताने वाले हैं कि आपको अब करना क्या चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, कौन कौन से मिस्टेक्स आपको नहीं करनी है। तो पहले कि आपको क्या क्या चीज़ करनी चाहिए, आपको पांच बातें बताएंगे अगर आप ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट के लिए टारगेट कर रहे हो तो। पहली बात तो ये है कि आप अभी जो फोकस में लेके आना है आपको अपना प्रेजेंट कंडीशन, जो भी आप तैयारी कर रहे हो, चाहे स्कूल में हो या कॉलेज में हो, उसको अच्छे से करो, और स्कूल में हो तो कॉलेज के लिए अच्छे से पढ़ो, यही आपका मेन प्रायोरिटी रहना चाहिए। अगर आप UPSC preparation करना ही चाहते हो तो आप डेली तीन चार पाँच घंटे NCERT को पढ़ सकते हो। दूसरी जो चीज़ है आपको कि जो टॉपर्स रहते हैं ना, आप उनके स्ट्रेटेजी वाली वीडियोस, थोड़ी गाइडेंस वाली वीडियोस, उनको आप देख सकते हो। लेकिन इसमें आपको थोड़ा बच के ये रहना है कि कोई भी टॉपर किसी कोचिंग को रिकमेंड कर रहा है, किसी नोट्स को रिकमेंड कर रहा है, आप कम से कम सैकड़ों वीडियो देखोगे उन टॉपर से, बस ये देखो कि उसने कैसे उस चीज़ को अप्रोच किया था, कैसे उसको देखा था। वहां सिर्फ आप मोटिवेशन पर्पज से जाओ, उनके साइकोलॉजी को समझने के लिए जाओ कि उनका क्या माइंड सेटअप है, कैसे बात करते हैं, कैसे बोलते हैं, क्या कम्युनिकेशन स्किल है। सिर्फ उनकी स्टडी इस चीज़ के लिए देखो, ये नहीं कि मैं उसके कहने पे ये खरीद लूँ, उसके कहने पे ये खरीद लूँ, ये गलती आपको नहीं करनी है, अदरवाइज आपके पास पूरा चट्ठा बन जाएगा। ये गलती सब करते हैं, आपको नहीं करनी। नेक्स्ट जो बात आपको ध्यान रखनी है वो ये है कि आपको UPSC के साथ में ऐसा नहीं है बाकी सारी चीज़ें आपको छोड़ देनी है। दो पॉइंट जो आगे आने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला पॉइंट, आप कोई ना कोई अपने अंदर स्किल्स को डेवलप करो, स्किल्स को एक्वायर करो। वो आपके स्किल्स कोई भी हो सकते हैं, चाहे आपके सॉफ्ट स्किल्स के स्किल हो सकते हैं, आपके हार्ड स्किल के स्किल्स हो सकते हैं। वो सारी चीज़ें आप डेवलप करने की कोशिश करो जिनमें आप वीक हो, आपका कॉन्फिडेंस नहीं है आपके अंदर, आप बोल नहीं पाते हो, आप स्टेज फियर आपके अंदर, आप किसी चीज़ को किसी को समझा नहीं पाते हो, कम्युनिकेशन का दिक्कत है, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। फिजिकल में बहुत सारी, जैसे आपका बॉडी शेप अच्छा नहीं है, आप एक्सरसाइज कर सकते हो, रनिंग कर सकते हो, योगा मेडिटेशन वगैरह से लेकर हर एक चीज़ सीख सकते हो, बुक रीडिंग कर सकते हो, ट्रैवलिंग कर सकते हो। इन सारी चीज़ों पर आपको थोड़ा सा करना चाहिए। बुक राइटिंग कर सकते हो, कंटेंट राइटिंग कर सकते हो। तो ये आपके कुछ स्किल्स हैं जो आपको डेवलप करने चाहिए, एक्वायर करने चाहिए। नेक्स्ट जो चीज़ है वो ये है कि आज के टाइम पर, जो प्रेजेंट टाइम में आप देख रहे हो कि सबसे बड़ी जो चीज़ है हर एक इंसान के लिए, जिसके बदौलत हर एक चीज़ चल रही है, वो है पैसा। तो आपको पैसा कमाना जितना जल्दी आप सीख जाओगे उतना आप ज़्यादा तरक्की पाओगे। आपके घर पर कितनी भी अच्छी फाइनेंशियल कंडीशन हो, है ना, अगर आप अभी से कमाने के बारे में सोच रहे हो पंद्रह साल की उम्र से सोलह साल की उम्र में, सिर्फ कमाने के बारे में सोचना नहीं है, उसको प्रैक्टिकल वे में अप्रोच भी करना है। सिर्फ ये नहीं देखना कि स्टॉक मार्केट क्या होता है, बिजनेस क्या होता है, ऑनलाइन कैसे कमाऊँ, ऑफलाइन कैसे कमाऊँ, ये डाल लूँ वो डाल, उसको थोड़ा सा प्रैक्टिकल वे में करने की कोशिश करो। और ये ट्रेडिंग व्रेडिंग वगैरह और ये स्टॉक मार्केट है ना, इससे थोड़ा सा बच के रहो और बहुत सावधानी के साथ में करना। जब आपके पास अच्छा नॉलेज आ जाए तब करना, अच्छा पैसा आ जाए तब करना। लाख दो लाख पांच लाख दस लाख रुपए डाल के बहुत ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं आ जाएगी, उसमें समय बहुत जाएगा आपका। आप ये देखो कि स्किल्स डेवलप करो और जिन जगह पर आप पैसा डालकर आप हज़ार रुपये डेली भी कमाने की कोशिश करते हो तो अभी प्रेजेंट सिनेरियो के हिसाब से वो ही बहुत है। आप महीने के तीस पैंतीस चालीस हज़ार रुपये का कुछ प्लान डाल लेते हो, कुछ बिजनेस डाल लेते हो, इस चीज़ के बारे में आपको सोचना चाहिए। तो दूसरा, आप प्लान भी लेकर अभी से चल सकते हो। प्लान बी के बारे में क्यों बोल रहे हैं, देखो UPSC बहुत ज़्यादा अनसर्टेन है, बिल्कुल भी पता नहीं है कि कब कहाँ पर किसका क्या होगा और किसके नसीब में क्या है। तो पहले आप आपके हाथ में पैसा होगा ना, एक आपके हाथ में जॉब होगी, आपके हाथ में स्टेबिलिटी होगी, तो UPSC को आप बहुत अच्छे तरीके से देख सकते हो, उसको आप बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हो, क्योंकि वो एक लंबा गेम है UPSC. जो टॉपर भी होता है उसको भी नहीं पता होता कि मैं टॉप करने वाला हूँ, उसको भी नहीं पता होता कि मैं किस तरीके से अपनी स्ट्रेटजी को रखूँ। तो स्ट्रेटजी वगैरह कुछ नहीं है, ज्ञान वगैरह इसमें ज्ञान के ज्ञान धरे रह जाते हैं और निकलने वाले निकल जाते हैं। तो हम आपको ये बोलेंगे कि आपके पास में एक बैकअप रहना चाहिए, चाहे फाइनेंशियल बेसिस पर या प्लान भी जो छोटे मोटे एग्जाम होते हैं उनके बेसिस पर। आपके वन डे वाले एग्जाम होते हैं, रेलवे के हुए, एसएससी के हुए, ये बहुत सारे एग्जाम होते हैं, आपको उनकी तरफ जाना चाहिए। इस चीज़ को आप समझ के चलना। अगर आपने ये वाली गलती करी, आप सोचोगे नहीं मैं डायरेक्ट UPSC निकालूंगा, तो आपको पछताना पड़ सकता है। आपके पास बहुत समय है, फिर भी समझ के चलना इस चीज़ को। तो आपको किस तरीके से आपका टाइम मैनेजमेंट रखना है, फिफ्थ पॉइंट आपका ये रहने वाला है। तो देखो टाइम मैनेजमेंट के लिए हम आपको ये बोलेंगे आपके पास 24 घंटे का समय है। उन 24 घंटे में से आपके 12 घंटे प्रोडक्टिव रहने चाहिए। प्रोडक्टिव का मतलब ये है कि जिनको आप अपने गोल के लिए, अपने जीवन के लिए, अपने अच्छे भविष्य के लिए आप अपने दे रहे हो, उन 4 घंटों को किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना है वो समझिए। उस उन 12 घंटों को आपने अगर प्रोडक्टिव दे दिया तो आपका फ्यूचर बहुत ब्राइट रहने वाला है। बाकी के 12 घंटे जो रहेंगे आप उनको कैसे भी कर रहे हो, चाहे आप पूरे आप दिन सो रहे हो या 12 घंटे सो रहे हो, गर्लफ्रेंड से बात कर रहे हो या कुछ भी कर रहे हो, इधर उधर घूमने जा रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, लेकिन जो 12 घंटे आपको बताने जा रहे हैं आप उनको इस तरीके से डिवाइड करिए। आप उन 12 घंटों को चार चार घंटे के 3 स्लॉट में डिवाइड कर दो। आपको 4 घंटे तो UPSC के लिए तैयारी करनी है, जो भी आप NCERT वगैरह देख रहे हो वो, या आप UPSC नहीं पढ़ना चाहते हो तो आप करंट में जो पढ़ाई कर रहे हो है ना, उसके लिए आपको स्टडी कर, करनी है थोड़ी सी, आपको वो समझ के चलना है। पहला तो ये है, 4 घंटे आप प्लान बी के बारे में सोच सकते हो। अगर आप किसी कॉलेज में हो या स्कूल में हो तो वहाँ पे आपको समय नहीं मिलता तो आप उसकी स्टडी के बारे में देखो। अदरवाइज आप अगर बिल्कुल घर पर रह रहे हो या लड़कियां वगैरह हैं, लड़कियों के केस में ऐसा होता है कि प्राइवेट वगैरह स्टडी करती हैं, तो आप प्लान बी के बारे में सोचो, थोड़ा सा स्टेबल हो जाओ ताकि घर वालों को भी दिखे कि हाँ एक बच्चा स्टेबल है, UPSC तैयारी कर सकता है, पैसे हैं हाथ में, कुछ भी कर सकता है, ज़्यादा परेशान होने वाली बात नहीं रहेगी। या पैसे कैसे कमाने उसके बारे में सोच सकते हो, या तो प्लान बी नौकरी या बिजनेस, 4 घंटे इसके लिए देने थे। और 4 घंटे आपको अपने 4 घंटे या 2 घंटे अपने जो स्किल्स हैं उनको एक्वायर करने में लगा सकते हो। जो भी सॉफ्ट स्किल्स हुआ, हार्ड स्किल्स हुआ, आप उनकी तरफ जा सकते हो। और दो उन 4 घंटों में से आप 2 घंटे भी करना चाहो तो कर सकते हो। 2 घंटे अपना जो भी कोई स्पोर्ट्स वगैरह खेलना चाहो या कोई भी आपकी हॉबी वगैरह हो उसके लिए दे सकते हो। तो यानी कुल मिला के 12 घंटे हैं। इन 12 घंटों को हमने ऐसे डिवाइड किया है, 4 घंटे पढ़ाई, 4 घंटे पैसा या बिजनेस के बारे में या प्लान बी के बारे में, और तीसरा 4 घंटे अपने स्किल्स और प्लेइंग वगैरह जो भी आपकी हॉबी वगैरह उसके बारे में। तो इस तरीके से आपको अपना टाइम का डिस्ट्रीब्यूशन करना है। एक हम वीडियो बनाएंगे जिसमें आपको बताएंगे कौन कौन सी मिस्टेक्स आपको नहीं करनी है। तो आगे आने वाले कुछ दिन में हम उस वीडियो को बना देंगे। 27 वाले स्टूडेंट उन गलतियों से बच के रहें जो बाकी करेंगे, लेकिन आपको वो नहीं करनी है। तो उसके ऊपर हम डिटेल में हर एक वीडियो को बनाएंगे, तो आप आराम से देखना। और ये वीडियो यहाँ तक पसंद है, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और अपने फ्रेंड्स तक इसको शेयर करना जो भी 26, 27, 28 के लिए तैयारी कर रहे हैं या सोच रहे हैं UPSC के बारे में। कमेंट करके बताना आपको वीडियो लगी कैसी। लेफ्ट वाली वीडियो क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हो जो हमने बताया था 6 मंथ का पूरा NCERT का प्लान क्या है। एंड राइट वाली वीडियो क्लिक करके जो पूरा एक हमारी एक प्लेलिस्ट है UPSC Series 2.0, आप उसको फॉलो कर सकते हो, जिसमें आपको बिल्कुल जीरो से गाइडेंस मिल जाएगा। अगर आपको वाकई में स्मार्ट स्टडी करनी है तो आप हमारे बाहुबली कोर्स को चेकआउट कर सकते हो, लिंक डाल दे डिस्क्रिप्शन में। इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।